बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको मटर चिकन पुलाव बनाना सिखाएँगे या चिकन मटर पुलाव बनाना सिखाएँगे। इसके लिए हमने बासमती चावल लिए हैं एक के जी इसको पानी में हमने भिगो के रख दिया है। और हमने ऑयल लिया आधी प्याली, उसमें एक जो है छोटा प्याज काट कर उसमें डाल दिया है। और अदरक लहसुन का पेस्ट एक टीस्पून हमने इसमें डालेंगे, जो कि हमने आपको बनाना भी सिखाया है तो आप उसको स्टोर कर सकते हैं वीडियो के मुताबिक देखकर। अब इसमें हमने एक टी, टीस्पून जो है अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है। गरम मसाला साबुत हाफ़ टेबल स्पून हमने इसमें डाला है। अब इसको मिक्स करेंगे और थोड़ा सा अदरक लहसुन के पेस्ट को पकाएँगे। अब जो है चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उनको बड़ा बड़ा हमने काट लिया है और इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा आलू को भी पकाएँगे कि थोड़ा सा पानी इसका खुश्क हो जाए। अब ये देख लें, थोड़ा सा पानी इसका खुश्क हो गया है। अब हम सफ़ेद ज़ीरा इसमें एक टेबल स्पून डालेंगे। अब हमने जो है मिक्सर बना के रखा है, आप हमारी वीडियो में भी देख सकते हैं। तो आप हमारे चैनल पर जाएँगे तो वहाँ वीडियो मिल जाएगी, उसमें देखेंगे। इस मिक्सचर में हमने एक के जी चिकन लिया है, मटर एक के जी लिया है, ऑयल हमने वन कप लिया है, ऑनियन प्याज हमने तीन लार्ज लिए हैं और अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, नमक लिया है और रेड चिली और हमने हल्दी और सफ़ेद ज़ीरा और ग्रीन चिली दो अदद लिए हैं। इन सबको हमने पका लिया है और आप हमारी जो है वीडियोस में भी इस मिक्सचर को बनाना देख सकते हैं। फ़िलहाल हमने बना हुआ इसमें आपको दिखा रहे हैं। अगर कोई सा भी चिकन मटर का आपका सालन बना हुआ है तो वो भी आप ले सकते हैं और उसको भी इस चिकन मटर पुलाव में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने इसका फ़िलहाल जो है इस्तेमाल करेंगे। अब जो हमारा मिक्सचर था आलू का, प्याज का, अब इस मिक्सचर में जो है हमारा आलू मटर का जो मिक्सचर और मुर्गी का जो मिक्सचर है वो इसमें डाल देंगे। अब हमने ग्रीन चिली ली है तीन अदद, उसको बड़ा बड़ा हमने काट कर या दो पीसेज में हमने कर कर इसमें डाल दिया। अब इसमें हमने नमक हस्ब ज़रूरत या चार टेबल स्पून हमने डाला है।
पानी हम इसमें छः गिलास डालेंगे। पानी का जो है चावलों में बड़ा दखल होता है, बड़ा अगर नाप के डाला जाए तो ये है कि फिर आपके चावल बड़े अच्छे बनते हैं। अब इस मिक्सचर को हम बॉयल अच्छी तरह बॉयल करेंगे। अच्छी तरह बॉयल हो जाएगा तो फिर हम इसमें चावल डालेंगे। अब देखें हमारा मिक्सचर जो है बॉइलिंग की तरफ़ जा रहा है, देखें कैसे अच्छी तरह बॉयल हो गया है। अभी दो से तीन मिनट में आपको जो है मिक्सचर बॉयल हो जाता है। अब इसमें हम जो है ना अपने चावल जो हमने भिगो के रखे हुए थे वो इसमें डालेंगे। अब देखें हमने चावल इसमें डाल दिए हैं। अब चावल डालने के बाद हमारा देखें पानी हमने थोड़ी देर खुश्क किया है। देखें पानी खुश्क होने के बाद गरम मसाला एक टीस्पून इस पर ऊपर छिड़क देंगे। अब इसके बाद जो है हमने हांडी के ढक्कन को कवर किया है कपड़े से और इसको ढक के रख दिया है। आग बिल्कुल स्लो कर दी है और लो फ्लेम पर इसको थोड़ी देर के लिए हम इसको दम पर रखेंगे। अब देख लें दम पे रखने के बाद हमारे चावल तैयार हैं। देखिए कितना आसान है, बड़े आराम से घर पे बना सकते हैं। कोई अगर सालन बना हुआ है उसमें भी बना सकते हो, नया सालन भी बनाकर आप बना सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया, लाइक करें, कमेंट्स लाजमी दें, हम आपके कमेंट्स का इंतज़ार करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसके साथ बेल आइकन है उस पर भी ज़रूर क्लिक कर दें ताकि वक्त पर आपको हमारी वीडियो मिल सके। इजी कुकिंग आपका अपना चैनल एक बार फिर देखने का बहुत शुक्रिया।